Hello student, this is class 4, subject math, exercise 1.4. Question number 1, compare these numbers and write greater than, less than or equal sign. यहाँ दोनों number के number of digits same है, अब इनको हम इनकी highest place value से compare करेंगे. 2, 2, same, 32, 32, same, 6, 7, 7 बड़ा है, इसलिए अब यहाँ पे हम less than का sign लगाएंगे. जिदर हमारा बड़ा number होता है, उस side हम sign का open side रखते हैं, और जिदर हमारा छोटा number होता है, उस side हम, उधर हम sign का close side रखते हैं. अधर आप ऐसे ही करेंगे, question number 2, arrange the following number in ascending order. यहाँ आपको number increasing order में लिखने हैं, इसके लिए यहाँ सब भी number की number of digit same हैं, अब इनके thousand period की number को compare करते हैं, यदि यह number same होते हैं, तो once period की number को compare करते हैं. 23, 33, 32, 32, 23, 23 सबसे चोटा, इसलिए 23,496 लखेंगे, अब बाकी numbers में 33, 32, 32, यहाँ चोटा 32 है और दोनों जगे same हैं, इसलिए next, 4, 3, 3 हमारा चोटा है, इसलिए 32,396 लखेंगे, अब इन दोनों नंबर में compare करेंगे, यहाँ 33, 32, 32 चोटा है, इसलिए 32,496 लखेंगे, last में हमारा 33,496 लखेंगे, इस तरह सबसे चोटी, उससे बड़ी, उससे बड़ी, सबसे बड़ी, भी आपको ऐसे ही solve करना है, question number 3, arrange the following number in descending order, यहाँ आपको number decrease order में लिखने है, यहाँ सभी number की number of digits same है, अब इनके thousand periods के number को compare करते हैं, यदि यह number same होते हैं, तो one spirit के number को compare करते हैं, 54, 55, 54, 55, यहाँ आपका बड़ा 55 है, दोनो जगे same है, next, 2, 3, 3 हमारा बड़ा है, इसलिए 55,325 लिखेंगे, अब बाकी numbers में 55, 54, 55, 54, इसलिए 55 बड़ा है, 55,225 लिखेंगे, अब 54, 54, same है, next, 3, 2, 3 हमारा बड़ा है, इसलिए हम 54,325 को लिखेंगे, अब लास्ट में हम 54,225 लिखेंगे, इस तरह हमारा सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा, बी आपको ऐसे ही solve करना है, question number 4, from the, from the smallest and greatest numerals with the following, without any repetition, यहां आपको यह जो digit दे रखेंगे, उनसे आपको smallest और greatest number बनाना है, लेकिन कोई भी number repeat नहीं होना चाहिए, smallest number के लिए हम digit को ascending order में लिखेंगे, सबसे छोटी 2, 4, 6, 8, 9, इस तरह 24,689 हमारा smallest number है, greatest number के लिए हम इन डिजिट को descending order में लिखते हैं, 9, 8, 6, 4, 2, इस तरह 98,642 हमारा greatest number है, अधर आप ऐसे ही करेंगे, question number 5, choose any two digits and make, यहां आपको दो डिजिट आपको चूज करनी है, उससे आपको A, 5 डिजिट नमबर smallest, 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या बनानी है, जो की हमारी है, 10,000, B में आपको 6 डिजिट, 6 डिजिट के नमबर बनाना है, great as सबसे बड़ा, यह एक बार का आपको अपनी fair notebook में नोट करना है, करने हैं.